हेलो गाइस वागत आपका जबी टेक्निकल कोट पे एक बार फिर से एक नए वीडियो के साथ आज हम बताने वाले पग जी गेम इतना सक्सेस क्यों है उसके पिछे की स्टोरी आप अपने आस पास इतनी कई सारी गेम देख रहे हैं लेकिन पग जी एक सक्सेस गेम क्यों है त तो सक्किक मत कीजिए पूरा वीडियो देखे गाई तो देर ना करते हो है वीडियो को करते हैं शुरूब प्लेयर नोन बेटल ग्राउंड्स जिसे हम पबजी के नाम से भी जानते हैं यह बहती पॉपिलर गेम है इस गेम की शुरुवात हंडल प्लेयर से होती है जिसे किटनेप करकर एक रेश्यन आइलेंड में सर्वाइव करना होता है प्लेयर्स पेराशूट की मदद से जम करत है अपने अपने सर्वाइव के लिए इस गेम के प्लेयर्स को बाकी के निन्यान में प्लेयर्स को हराना होता है चिकन डिनर के लिए चिकन डिनर इस गेम का रिवोड है यह एक ऐसा गेम है जो सभी जीतना चाहते है और इस गेम में प्लेयर्स को घरों में जाकर लूट करनी होती है और बहुत सारी Guns, Rifle, Granite और बाकी चीज़े मिलती है पहले भी हमने इस गेम के जैसे मुवी देखी है जिसका नाम है Hunger Games और Battle Royale और ये गेम उसी मुवी से इंस्पायर है ब्रेंडन ग्रीन जिसे ब्रेंडन प्लेयर अन्नोंस भी कहते है इस गेम बाद में ब्रेंडन आइलेंड चोड़कर ब्राजिल चले गए और वहाँ उन्होंने अपनी गल्ष्रेंड से साधी कर ली और कुछ सालों के लिए वहीं बस गए दो साल के बाद उनका डियोज हो गया और इस चीज़ से ब्रेंडन काफी डिप्रेस हो गए डिप्रेसन की वज़े से ब्रेंडन फिर से अपना आइलेंड लो टाए और अपने पास्ट टाइम में ब्रेंडन वीडियो गेम्स खेलने लगे उसमें सामिल थे कॉल ओफ डूटी और एसेसेंस क्रीड आइलेंड में ब्रेंडन ने दो और गेम्स की खोज की जिसमें सामिल थी आर्मा और डेजेड दोनों ही गेम्स ब्रेंडन को काफी पसंद आए आर्मा एक मिलेटरी टेकनिकल शूट गेम है और इस गेम में काफी मोड किये जा सकते हैं और डेजेड आर्मा का ही एक मोड है जिसमें जोंबी से लड़ना पड़ता है क्योंबे आर्मा में । बात में ब्रेंडन ने डेजेड का ही एक मोड बनाया जिसका नाम था डेजेड बेटल रोयाल ये एक नया गेम था काफी प्रोपिलर हुआ और इसको देखते हुए सोनी ओनलाइन एंटर्टेंडमेन जिसका नाम अब डेब्रेक कंपनी हो गया है उन्होंने ब्रेंडन को जोब वपर किया एक गेम बनाने के लिए जोकी एक सरवावल गेम था वो वो भी डेजेड पर ही इंस्पायर था वो नया गेम ब्रेंडन ने जो सोनी डीवी के साथ मिलकर बनाया था उसका नाम हेच वन जेड वन किंग ओप दे कील था उसके ब्रेंडन को जो सामा है फिर ब्रेंडन डेब्रेक नाम की कमपनी को छोड़ दिया और वो फेबरुवारी 16 खो चले आए साउथ कोरिया वहां ब्रेंडन मिले एक कोरियन गेम डिजाइनर चेंग हान कीम से जो ब्लू होल नाम की कमपनी में काम करते थे और बेटल रोयाल गेम बनाना चाहते थे और डेजेट गेम से काफी इंप्रेश्ड थे वह कोरियन गेम कमपनी एक ऐसा सर्वायल गेम बना चाहती थी जो किसी ने आज तक नहीं बनाया हो उस कमपनी का आइडिया ब्रेंडन को अच्छा लगा और वो सभी लोग गेम बनाने में लग गए ब्रेंडन की टीम ने दिन रात महनत करी और वो चाहते थे कि ये गेम एक साल के अंदर ही बन जाए और साथ ही सेस्टे में भी अरली 2016 में गेम बनना सुरू हुआ और उनकी टीम की डेडलाइन सिर्फ एक साल की थी पहले तो ब्रेंडन की टीम ने एक छोटा सा गेम बनाया जिसमें एक मेप था एक मोड था और कुछ वेपूंस थे तरे जरे गेम का डेवलोप्मेंट बढ़ता गया और फाइनली मार्ट 2017 में गेम बेटल ग्राउंड को रिलिस किया अरली एकसेस के रूप में बेटल ग्राउंड गेम गेमर्स को काफी पसंदाया क्योंकि ऐसा गेम गेमर्स ने पहले कभी खेला ही नहीं था और ये पूरा नया कॉंसेप्ट था देखते ही देखते पबजी की रैंकिंग बढ़ते गई और ये बहुत सारे गेमर्स दूरते गए और ये बेस्ट सिलेक गेम बन गया जल्दी ही एक करोड राउंस केले गए इस गेम के और सिर्फ चार मंथ के अंदर 4,500 करोड रूपे कमा लिये ब्लू होल कमनी ने एप्रिल होने तक 10 लाग कोपी बेची गई और अगले दो महीनों में 7 लाग कोपी बिग गई PUBG ने कए बड़े बड़े ओनलाइन गेम जैसे की Dota 2, League of Legends, Counter-Strike Global Offensive को भी घरा दिया और आज इस गेम के 30 लाख से भी ज्यादा एक्टिव प्लेयर्स है सुरू से ही इस गेम का मोटिव था सर्वाइव करना और आज भी बदला नहीं है और आने वाले वर्जन में नए मेप एड़ किये जाएंगे मगर ब्रेंडन के अनुसार ये ओरिजनल मेप जिसे PUBG की शुरुवात की है वो हमेशा ही आइकोनिक रहेगा सब्टेंबर 17 को PUBG कॉर्परेशन की शुरुवात हुई जो की ब्लू होल की ही एक सबसीडरी कंपनी है इसका ओफिस अमेरिका में खोला गया आने वाले समय में यूरोप और जापान में भी ओफिस खोले जाएंगे डिसेंबर 20 को गेम फॉर रिलीज हुआ PC और Xbox पे और एक नया मेप भी एड़ किया गया है PC वर्जन में जो की एक डेजेट में फे PC और पने ते खोले से किते घह जजेए हुआजर आत और आने वाले समय में गेम PS4 बर भी खेला जाएगा मार्च 15 को Android में गेम का डेटा प्रोग्राम रिलीज किया और मार्च 16 को iOS दिवाइज में और फाइनली मार्च 19 को ओफिस्चियली इंटरनेशनल मार्केट में रिलीज किया आज popularity इतनी बढ़ गई है कि PUBG को बाकी गेम्स कोपी करने लगी है जैसी की Forkland Battle Royale, Palladians Battlegrounds और Chinese game T2 Judgment Day Battle Royale ब्रेंडन जिन्होंने इस गेम को डिजाइन किया था सोचा नहीं था कि इस गेम का इतना पोटेंशन है कि बड़ी बड़ी कंपनी जैसी की Facebook, Tencent और Epic Games भी अपना पैसा लगाएगी और आज इस गेम को डोकना मुश्किल है गेम इतना पोपिलर है कि ESL जिसे Electronic Sports League कहते है वो करोड़ो रुपे की Championship Tournament खिलाता है यहाँ पे दुनिया के एक से बढ़कर एक गेमर्स आते है और एक दूसरे से कमपैन करते है तो गाईज आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबना ना बुले तांकि मेरी सारी अप्जास की Notification आपको मिलती रहे तांकि मेरी साथ करते हैं